और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ तथा अपने नए दोस्तों कैसे भूल सकती हूँ। हेलो, आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बनाई है दाल, जो अरहर की दाल है, जिसमें हमने lauki डाल के बनाया है। सब्जी और दाल एक साथ बना के तैयार किया है। बहुत ही टेस्टी बनती है, हेल्दी के साथ साथ टेस्टी बहुत होती है, झटपट बन जाता है। कभी कहीं जाना हो, जल्दी हो तो आप इस तरह दाल को बना के खा सकते हैं। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिल के बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए बहुत थोड़ी सामग्री की आवश्यकता होती है। देखिए दोस्तों, ये अरहर की दाल है, ग्राम में ये दाल 100 ग्राम है। इसी दाल के द्वारा आज की दाल हम बनाएंगे। इसको पहले अच्छे से 2 से 3 पानी से धुल के हमने तैयार कर लेना है। धुल के हमने तैयार कर लिया है। एक कटोरी दाल थी, इसके अंदर 3 कटोरी पानी डाल के धुल के साफ़ करके रख लिया है। ढक्कन लगा के इसको रख देते हैं जब तक हम lauki को काट के तैयार कर लेते हैं। हमने एक lauki ली है, ग्राम में ये lauki 600 ग्राम है। इस lauki के द्वारा हम दाल को बनाएंगे और इसको ऊपरी छिकले को निकाल देते हैं और 2 से 3 पानी से धुल के तैयार कर लिया। अब इसके हमने छोटे टुकड़े काट लेना है। पूरी lauki के ऐसे ही हमने छोटे टुकड़े काट के तैयार कर लिए। अगर बीज हो तो बीज अंदर वाला बीज का हिस्सा निकाल दीजिए और इस तरह इसको तैयार करके रख लेते हैं। एक हमने कुकर ले लेना है जिसके अंदर पूरी दाल को हम डाल देते हैं। जो पानी के द्वारा भिगो के रखी दाल को हमने बहुत ज़्यादा देर नहीं भिगोना है, जब तक lauki काटते तभी तक इसको भिगो के रखते हैं। इस पूरी दाल को इसके अंदर हमने डाल दिया। साथ ही साथ आधा टेबलस्पून हल्दी इसके अंदर डाल दी और 1 टेबलस्पून से थोड़ा सा कम इसके अंदर हमने नमक डाल दिया। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। इन सारी सामग्री को मिला दिया। मिलाने के बाद इसके अंदर जो हमने कटी हुई lauki है उसको भी इसी के अंदर डाल देते हैं। तरह दाल बनाई दोस्तों, बहुत ही टेस्टी बन के दाल तैयार होती है। अब इसके अंदर हमने एक छोटे टुकड़े में कटे हुए टमाटर को डाल देना है। इन सारी सामग्री को हम हाथ चम्मच के द्वारा मिला लेते हैं और मिला के इसमें हमने ढक्कन लगा देना है। ढक्कन लगा के गैस पे रख देते हैं। एक सीटी हमने हाई फ्लेम पे तथा 2 सीटी हमने लो फ्लेम पे कर लेनी है। जब तक दाल पक रही तब तक हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं। आज का तड़का हम थोड़ी सामग्री के द्वारा लगा रहे हैं। 2 हमने साबुत लाल मिर्च ली है तथा 8 से 10 हमने कढ़ी पत्ता लिया है। आधा टेबलस्पून हमने सांभर मसाला लिया, आप गरम मसाला या सब्जी मसाला भी यूज़ कर सकते हैं। आधा टेबलस्पून राई है तथा आधा टेबलस्पून जीरा है। इन सारी सामग्री के द्वारा हम तड़का लगाएंगे। गैस पे हमने कढ़ाई रख दी, उसके अंदर लगभग 1 से 2 टेबलस्पून इसके अंदर हमने देसी घी डाल दी। घी मेल्ट हो रहा है तब तक दाल को देख लेते हैं, क्योंकि दाल पक के तैयार हो गई है। एक सीटी हमने हाई फ्लेम पे तथा 2 सीटी लो फ्लेम पे की थी और देखिए इस तरह से दाल पक के तैयार हो गई। इसको चला लेते हैं एक बार कलछी की सहायता से। इस तरह आप हेल्दी दाल बनाइए, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। गैस पे जो हमने घी रखा था वो गर्म हो गया है, उसके अंदर आधा टेबलस्पून हमने जीरा डाल दिया, आधा टेबलस्पून इसके अंदर हमने राई डाल दिया, 2 लाल मिर्च तथा 8 से 10 जो हमने कढ़ी पत्ते लिए थे इसको भी इसके अंदर डाल देते हैं। सारी सामग्री को हमने चलाने के बाद इसके अंदर थोड़ा सा जो आधा टेबलस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा सांभर मसाला लिया था उसको भी डाल देते हैं। जो मसाला आप पसंद करते हो उसको इसके अंदर डाल लीजिए।
पूरी दाल को इसके अंदर हमने डाल दिया और डालने के बाद इसको दो से तीन मिनट तक पका लेते हैं। और पकाने के बाद ये दाल पूरी तरह से बन के तैयार हो गई। अगर आप पसंद करते हैं तो प्याज के द्वारा भी इसका तड़का लगा सकते हैं। लाल मिर्च पाउडर अगर आपको ज़्यादा पसंद है, मसाला पसंद है तो आप अपने स्वाद के अनुसार इसके अंदर मिला सकते हैं। वैसे ये दाल सिंपल ही बहुत टेस्टी लगती है। अगर रेसिपी अच्छी लगे दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करिएगा। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों इसको सब्सक्राइब के साथ ही साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलना। और प्लीज़ दोस्तों इस तरह आप हेल्दी और टेस्टी दाल बना के मुझे कमेंट करके बताना कि इस तरह दाल आपने बनाई तो कैसी बनी। आप अपने घर, परिवार, बच्चों तथा अपनों के लिए प्यार से कोई भी चीज़ बनाते हो उसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। यकीन मानिए दोस्तों, हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए। बहुत टेस्टी दाल बन के तैयार हुई। इसको गर्मा गर्म रोटी चावल के साथ आप खाना पसंद करेंगे। इसको एक बर्तन के अंदर हमने निकाल लिया है। इसके ऊपर हमने एक टेबलस्पून देसी घी डाल दिया। अगर आप मक्खन पसंद करते हो तो मक्खन भी इसके अंदर मिला सकते हैं। इस तरह हेल्दी तथा टेस्टी दाल बन के तैयार होगी। देखने में जितनी अच्छी लग रही, खाने में इससे कहीं ज़्यादा ही टेस्टी दाल है। आपने इतना कीमती समय निकाल के हमारा ये वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलते हैं अपनी नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। shweta paak kala. बाय दोस्तों एंड टेक केयर।